गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम आपके साथ पढ़ेंगे टिकट एल्बम, जो कि सुंदरा रामस्वामी जी द्वारा रचित है। और पाठ के सार की बात करें तो कहानी इसमें ये है कि यहाँ पे राजप्पा और नागराजन दोनों जो हैं सहपाठी हैं। सहपाठी क्या होता है? एक ही कक्षा में पढ़ते हैं, ठीक है? राजप्पा जो है उसके पास टिकटों का सुंदर एल्बम है और सब उसकी बहुत तारीफ़ करते हैं। अब जब उसकी सब इतनी तारीफ़ करते हैं तो वो अपने आप में बहुत खुश होता है। परंतु कुछ दिनों से क्या हुआ है, यहाँ पे नागराजन जो है उसका दूसरा मित्र, उसके मामा जी ने सिंगापुर से एक एल्बम भिजवाया है। नागराजन के जो मामा जी हैं उसने सिंगापुर यानी किसी दूसरे विदेश से, दूसरी कंट्री से एल्बम भिजवाया है। तब से सारे लड़के जो हैं वो जो कि पहले राजप्पा के पास इधर उधर मंडराते थे, अब वह नागराजन को घेर कर उसकी एल्बम देखते रहते हैं। और लड़के जो हैं कई कई टोलियाँ बना के, यानी पूरे ग्रुप्स में तो कभी कभार क्या कर रहे हैं, एल्बम देखने की इतनी क्यूरियोसिटी में वह नागराजन के घर भी जा रहे हैं। वह सबको एल्बम दिखाता है पर हाथ नहीं लगाने देता। अब क्या है कि दिखाता तो वह सबको है अपनी एल्बम, परंतु वह किसी को हाथ नहीं लगाने देता। उसकी कक्षा की जो लड़कियाँ हैं वह भी एल्बम देख चुकी हैं। अब राजप्पा के एल्बम को कोई नहीं देखता और नहीं कोई पूछ रहा है, उसकी शान घट गई है, उसे अब जेलसी भी होना शुरू हो गई है, ईर्ष्या जिसे कहते हैं। और उसने जो अपनी एल्बम है इतनी मेहनत से बनाई है, जैसे मधुमक्खी अपना छत्ता बनाती है ना, अपना जो मधुमक्खी जो होती है अपना शहद या शहद कैसे इकट्ठा करती है, एक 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 फूल से जाके कितनी मेहनत के बाद वो अपना जो है, है ना, इकट्ठा करती है शहद, है ना। तो मधुमक्खियों की तरह, यानी यहाँ पे कंपैरिजन किया गया है कि इतने कठिन ढंग से उसने जो थी ये टिकट जमा करी थी, ठीक है। और कभी-कभी कितने दूर दूर जाके वह टिकट्स लेके आता था, कभी कनाडा की टिकट्स, है ना। जैसे बच्चे आपको आप बोलेंगे ये टिकट क्या है, देखो कईयों के शौक होते हैं ना कि किसी कंट्री का टिकट संभाल लिया या कोई आ, कुछ भी, कोई भी शौक हो सकता है। तो यहाँ पे राजप्पा का शौक यही था कि वह एक उसने एल्बम बनाई हुई थी जिसमें उसने डिफरेंट कंट्रीज़ की टिकट्स जो है उसमें चिपका के रखी हुई थी और वह बहुत इतराता था। परंतु अब क्या, जब से नागराजन के मामा जी ने सिंगापुर से एल्बम भेज दी है नागराजन के लिए, तब से उसकी वैल्यू यानी राजप्पा की जो वैल्यू है वो कम हो गई है। अब क्या है कि आ, सरपंच का जो लड़का था, मतलब जब राजप्पा याद कर रहा है कि वह उससे पूरे पच्चीस रुपये में ख़रीदना चाहता था, परंतु राजप्पा जो है उसे कहता है कि मैं नहीं दूंगा। यानी उसे राजप्पा को, और ये भी वो जो सरपंच का लड़का था वो राजप्पा को कहता है कि तुम तो बड़े घमंडी हो। तो उस समय राजप्पा बहुत हंसता है। परंतु आज क्या स्थिति है, आज सब नागराजन की एल्बम को देख रहे हैं और राजप्पा की एल्बम को कोई भी पूछ नहीं रहा।
अब राजप्पा के एल्बम की कोई बात ही नहीं करता। राजप्पा जो है नागराजन के एल्बम को नीची नीची आँखों से, यानी वो ऐसे सामने से देखना नहीं चाहता कि ना, नागराजन को लगे कि वो भी उसकी एल्बम देखने के लिए क्यूरियोसिटी रख रहा है, परंतु वह चोरी चोरी उसे देखना चाहता है। नागराजन का एल्बम जो है सचमुच में बड़ा प्यारा है और राजप्पा के एल्बम में टिकटें जो थी ज़्यादा थी, पर सभी छात्र जो है नागराजन के एल्बम को देखते थे। लड़के जो हैं तरह तरह की बातें करके राजप्पा के एल्बम को आ, मतलब कंपेयर करने, अब जो क्लास के कक्षा के अन्य जो छात्र थे वो राजप्पा और नागराजन के एल्बम को क्या कर रहे थे, कंपैरिजन कर रहे थे और कंपैरिजन करके क्या कर रहे थे, जो राजप्पा की एल्बम है उसको नीचा दिखाते थे। और राजप्पा के मन में वह मन ही मन में कुड़ने लगा, यानी उसे बहुत गुस्सा आने लगा, ठीक है। अपना एल्बम जो था अब उसे अपनी एल्बम से क्या हो गया, जिससे वो इतना प्यार करता था उस एल्बम से उसे चिढ़ हो गई थी और वह अब अब उसे वाकई में अपना एल्बम जो है कूड़ा दिखने लगा था। कूड़ा मतलब बेकार है ना, फालतू। एक शाम वह सोचकर नागराजन के घर गया कि वह अपने फालतू टिकटों के बदले अच्छे टिकट ले लेगा। तो वह नागराजन के घर पहुँचा तो आ, क्या हुआ कि वहाँ पे नागराजन उसे दिखा नहीं। नागराजन के कमरे में गया तो उसने एल्बम ढूंढा पर उसे मिला नहीं, लेकिन उसने मेज़ के दराज की चाबी में टेबल में, टेबल का ड्रॉल खुला और वहाँ से उसको चाबी मिली और उसने जल्दी से चाबी खोल के वहाँ से टिकट एल्बम जो थी उसकी उठाई नागराजन की और अपनी कमीज़ के अंदर खोंच दी। खोंचना मतलब कि डाल दी और वापस अपने घर लौट पड़ा। अब क्या हुआ, परंतु जब वो ये काम कर रहा था तो वो पसीना पसीना था और उसका दिल जो था वो बहुत ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। देखिए बेटा, जब भी कोई गलत काम करता है तो इसे एक बार हमारा जो हमारे जो मन होता है वो उसे एक बार वार्निंग ज़रूर करता है ना। तो इसी तरह से उसके पूरी बॉडी ने और मतलब कांपना शुरू कर दिया, उसके मन ने उसे रोकना चाहा, परंतु वह गुस्से में उसकी एल्बम लेके घर चल पड़ा। घर जाकर उसने एल्बम अलमारी के पीछे छिपा दी अपने घर में और डर भी रहा था, वह बहुत डर गया था। उसने कुछ खाया भी नहीं रात से डर के मारे। अगले दिन राजप्पा के पिता दफ्तर चले गए और वह घर पर ही था। राजप्पा जो था घर पे ही रहा। तभी दरवाजे की सांकल खटकी। सांकल का अर्थ होता है जिससे हम बोल्ट करते हैं, कुंडी। हाँ, राजप्पा ने समझा कि पुलिस आ गई, क्योंकि वह तो ऑलरेडी उसने चोरी कर ली थी एक हिसाब से, है ना, और वह डरा हुआ था। तो गलत काम करने पे हम डर जाते हैं ना, इसीलिए वह भी वैसे ही डरा हुआ था। तलाशी लेने पर पकड़े जाने के डर से उसने एल्बम को, अब उसे लगा कि पुलिस आ गई है, खटखट कर रही है दरवाज़ा, और उसे लगा घर की तलाशी ले, लेगी पुलिस, और उसने इस डर से क्या किया, बिना दरवाज़ा खोले जल्दी जल्दी से एल्बम को अंगीठी में डाल दिया। अंगीठी क्या होता है, जब हम सर्दियों में अंगीठी जलाते हैं ना हाथ सेकने के लिए, वैसे ही। एल्बम तो जल उठी, ठीक है, और वह बाथरूम में गया और मम्मी के बुलाने पर तौलिया लपेट कर बाहर आ गया। नागराजन को सामने देखकर उसने एल्बम के बारे में बात की और कहा, तू मेरा एल्बम ले जा। अब उसने नागराजन को देखा, वो मेरे सामने है, और उसे लगा कि नागराजन को नागराजन मुझसे कुछ कहे, उसने पहले ही कह दिया कि ऐसा है कि तुम नागराजन तुम मेरी एल्बम ले जाओ, मैं अपनी राजप्पा अपनी बात दोहराता रहा। और वह क्योंकि इतना इतना टेंशन में था, है ना, वो ये सब चीज़ जो उसने कर ली थी, चुरा ली थी, और अब उसने उसने क्या कहा कि ये तुम मेरी जो एल्बम है वो ले जाओ। देखो वो कितना प्यार करता था अपनी राजप्पा जो है अपनी एल्बम से, परंतु उसने एक गलत काम किया है ना, ईर्ष्या के वशीभूत होके उसने नागराजन की एल्बम चुर चुरा ली और चुराने के बाद जला भी ली, है ना। तो अब वह अपनी गलती का पश्चाताप करना चाहता था और उसने पश्चाताप में क्या किया कि उसने कहा कि तुम मेरी एल्बम ले जाओ, और बस एक बार बोला कि एक रात मुझे जी भर के देख लेने दो, कल तुम आके ये एल्बम जो है मुझसे ले जाना। नागराजन से एल्बम लेकर कमरे में आया, मतलब उसने दो मिनट के लिए, पूरे एक रात के लिए एल्बम मांगी और एल्बम को सीने से लगाकर ज़ोर ज़ोर से फुट फुट के रोने लगा। तो बच्चे, कहने का यही स्टोरी है इस पार्ट की, और कहने का तात्पर्य है कि हमें कभी भी किसी को देख के, है ना, अपने अपने हिसाब से जो हमारे पास है हमें उसमें खुश रहना है। और हमें अगर किसी के पास कुछ बहुत ज़्यादा है तो उसे देख के, है ना, हमें भी एकदम से वैसा नहीं, उसे हम धीरे धीरे अर्जित कर सकते हैं, पर एकदम से, है ना, हम धैर्य खोए बिना मतलब हमें किसी चीज़ को लेना है या मेहनत करनी है उसे पाने के लिए, पर कोई भी गलत तरीका जो है हमें ज़िंदगी में कभी भी नहीं अपनाना है। अब देखिए इसमें कुछ कठिन शब्द हैं, मैं बता रही हूँ। एल्बम तो आपको पता ही होगा, एल्बम क्या होता है, जिसमें हम फ़ोटो लगाते हैं, है ना, फ़ोटो लगा लेते हैं। और जमघट, जमघट का अर्थ होता है भीड़, उत्सुक का अर्थ होता है इच्छुक, और सच, ये तारीफ, किसी की तारीफ करना, प्रशंसा करना। चबेना क्या होता है, भुना हुआ अनाज का दाना। चबेना मतलब कोई भी जैसे हम चने चबा लेते हैं, भुने हुए चने जो होते हैं, ठीक है। तीखा होता है कड़वा। फिसड्डी का मतलब होता है पीछे रहने वाला, मतलब जैसे हम बोले वो तो पढ़ने में फिसड्डी है, यानी पीछे रहता है वो, ठीक है। और अपमान का अर्थ है बेइज्जती, और उल्लू बनाना मतलब किसी को बेवकूफ़ बनाना, और खेत की मूली होना ये मुहावरा है जिसका अर्थ है ज़्यादा समझदार ना होना, ठीक है। हेकड़ी का मर्त, हेकड़ी का अर्थ होता है अकड़ दिखाना, ठीक है। खोस लेना, छिपा लेना, याद है ना, आ, ना राजप्पा ने नागराजन की एल्बम को अपने कमीज में खोस लिया था। तो इसी तरह से बेटा सांकल का अर्थ मैंने बताया, दरवाजे पे लगी लोहे की जो कड़ी है ना, पुराने टाइम पे होता था ना, लोहे की कड़ी लगती थी दरवाज़ा बंद करने के लिए। इसी तरह से लास्ट वर्ड यकीन, यकीन का अर्थ होता है विश्वास। बच्चे मैं आशा करती हूँ कि आपको ये पाठ समझ आया होगा, और अब आप क्या कहते हैं, हम आपके साथ प्रश्न उत्तर भी डिस्कस करेंगे, और अब आप व्हाट्सएप पे आ जाइए, जो भी हमें डाउट होगा हम उसे क्लियर करेंगे, ठीक है। चलो बेटा, thank you.